Karachi versus Lahore तो ऑफिशियली एलिमिनेट हो चुकी है, ई लिखा हुआ दिख रहा होगा पॉइंट्स टेबल में, ये अभी भी है रेस में, लेकिन क्या ये क्वालिफाई करेगी? करो या मरो मैच है इनके लिए। दो मैच बचा है, आठ मैच खेल चुकी है और दोनों ही जीतना पड़ेगा। छः पॉइंट है करेंटली, फिफ्थ पोजीशन पे है। इस्लामाबाद आपको यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे है। इस्लामाबाद के पास वो नौ मैच खेली हुई है, एक मैच बचा हुआ है, एक मैच उनको जीतना है तो उनका हो जाएगा ग्यारह पॉइंट। और ये अगर दोनों मैच जीतेंगे तो ये जाएंगे दस पॉइंट पे। यहाँ पे इस्लामाबाद एक मैच हारी और ये दोनों जीते तो इनका क्वालिफिकेशन बन जाएगा। सेम हो गया है क्वेटा के साथ। क्वेटा के पास तो आठ मुकाबले हो गए, उनके पास भी नौ पॉइंट है, लेकिन नेट रन रेट कम है, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। उनके पास दो चांस है क्वेटा के पास, दो में से एक भी जीतेगा तो ग्यारह पॉइंट हो जाएगा, क्वालिफाई कर जाएगी। इनको दो बटा दो मैच जीतना है, मतलब लाहौर को कल हराना है, उसके बाद जिससे आगे मैच है उसको भी हराना ही पड़ेगा। और यहाँ पे इस्लामाबाद के पास एक चांस है, वो मैच जीत गई तो क्वालिफाई कर जाएगी। क्वेटा के पास भी दो में से एक चांस है, जीत गई वो मैच तो वो क्वालिफाई कर जाएगी। तो इनको बहुत प्रेशर सिचुएशन हैंडल करना है अब। तो क्या उससे निकल के ये टीम आगे बढ़ के क्वालिफाई के दौड़ में बनी रहेगी और टेबल को पूरा एकदम सकड़ा बनाएगी, जिससे बहुत ज़्यादा जैकपॉट का चांस होगा। आज मैंने बोला था ना कल का मैच में ही कि ये जो मैच आज चल रहा है क्वेटा वर्सेस पेशावर का मैच, वो जैकपॉट होगा। हुआ, हमने हमारी टीम प्लस एंट्री प्लस लंबी प्लस सेशंस सब में काम लाजवाब करवाया। तीन एंट्री दिया और तीनों में पास करवा के दिया, जहां जहां एंट्री दे सकते थे वहां दिया। और पेशावर अपनी टीम थी, पेशावर जीती, बखूबी जीती, डंके के चौक पे जीती। अब देखिए ना, यहाँ पे विन परसेंटेज दिखा रहा है इकतीस परसेंट और लाहौर पे है sixty nine percent. Lahore eliminate होने के बाद भी ये डोमिनेट कर रही है, सेवेंटी परसेंट मार्केट माना जा रहा है यहाँ पे कि लाहौर ये मैच को जीत सकती है, क्योंकि लास्ट मैच तगड़े तरीके से यहाँ पे इस्लामाबाद को हराया भी है और मतलब टीम इफेक्ट, टीम कॉम्बिनेशन के साथ लाहौर ने परफॉर्म किया, जिसकी वजह से लाहौर जीती है। तो ये क्या ये मैच में इनका सुपड़ा ख़त्म हो जाएगा? ये मैच हारे तो ऐसे भी आउट हो गया, फिर उतना मज़ा नहीं आने वाला पॉइंट्स। अगर ये जीत गए तो फिर और पीएसएल में मज़ा बना रहेगा। तो कौन सी टीम जीतेगी, सेशंस कैसे घटेंगे, मैच में क्या होगा, फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बना सकते हैं, टू एट ग्रैंड लीग में ए टू जेड बात करेंगे, सारा डाउट क्लियर करके रख देंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अब देखिए वेन्यू शिफ्ट हो रहा है और नेशनल स्टेडियम कराची में जा रहा है। इस वेन्यू के बारे में बता दूं तो एक ही मैच है इस दिन, पहले तो ये जानिए साढ़े सात बजे मैच खेला जाएगा। और ये वेन्यू आपको अगर बता दूं तो सबसे बड़ा है डायमेंशन वाइज, बहुत बड़ा वेन्यू है। यहाँ पे एक सौ साठ पैंसठ का भी टारगेट अगर लग जाए और थोड़ा सा सर्विस में मदद हो तो वो डिफेंड हो सकता है, ठीक है, बखूबी हो सकता है, क्योंकि ये बहुत बड़ा डायमेंशन है। और हाई स्कोर लगने के बाद तो ये सोचिएगा मत कि वो चेंज होने वाला है कराची में। राठौर प्रिडिक्शन जीरो सेवन दिख रहा होगा आपको। कोई भी डाउट हो मैच और सेशन से रिलेटेड, आपको समझ में नहीं आ रहा है कौन सी टीम जीतेगी हारेगी, नेक्स्ट लेवल काम अपना चल रहा है। सेशन आज भी दो लिमिट मिनिमम प्लस करवा के दिया, किसी किसी को तीन तीन लिमिट भी प्लस करवा के दिया है, वो डिपेंड करता है किसने कैसा लिमिट पे एंट्री लिया है। बाकी आप यहाँ पे जाइए, ज्वाइन करिए, एक ही नंबर से ऑपरेट करते हैं seven four two eight five two five seven six seven. इस नंबर के अलावा कोई भी नंबर हमारा नहीं है, बहुत सारे फेक है तो उनसे बचिएगा। और हर वीडियो के नीचे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लिंक टेलीग्राम का, क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। डेमो, मैच प्रिडिक्शन, सेशन सब आता है वहाँ पे, हर दिन आता है, तो जाके फ़ायदा उठाइए।
इसको भी आप यहाँ पे स्कैन कर सकते हैं और टेलीग्राम को ज्वाइन हो सकते हैं, सिंपल है। वेदर कैसा है? वेदर देखिए बहुत रोल निभाता है यार मैच में, आप लोग ऐसे ही छोड़ देते हो, वेदर की वजह से आपका सेशंस not हो जाता है, मॉइस्चर रहता है ग्राउंड में, वहाँ पे बॉल पा-, पानी पड़ा रहता है जिसकी वजह से टैकी सरफेस हो जाता है, डार्क दिखता है सरफेस, और उसके बाद वहाँ पे सेशन not पे नॉट होता है। आपको ये समझ में नहीं आता, वेदर को ऐसे ही छोड़ देते हैं, दिमाग आप लोग का पता नहीं कहाँ रहता है। तो वेदर 29 डिग्री का टेम्परेचर है, चांसेस ऑफ रेन निगेटिव है, ह्यूमिडिटी बहुत कम है और यहाँ पे ऐसे भी ड्यू फैक्टर नहीं भी प्रिवेल करता है। जितना पढ़ना था पढ़ गया लाहौर और मुल्तान के स्टेडियम में, अब ये रावलपिंडी और कराची में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है अभी तक जितने भी मैचेस हुए हैं। बाकी सरफेस अच्छा है बैटिंग के लिए, लेकिन डायमेंशंस में बड़ा है और चारों तरफ से बड़ा है, ये नहीं कि वन साइड बड़ा है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज क्रिएट करता है फर्स्ट बैट करने वाली टीम को, एक स्कोर खड़ा करे, प्रेशर बनाए और वहाँ पर फिर प्लान से बॉलिंग करेगी तो विकेट निकाल के जीत जाएगी फर्स्ट इनिंग वाली टीम। इकसठ मैच हुआ है, चौबीस बार फर्स्ट बैट, सैंतीस बार second bat, average first batting score यहाँ भी एक सौ चौहत्तर का दिखा रहा है, दो सौ अड़तीस है हाईएस्ट और लोएस्ट एक सौ एक का है। आप स्कोरिंग पैटर्न देख सकते हैं, बिलो वन फिफ्टी बारह टाइम्स लगा है, one fifty to one sixty nine के बीच में पंद्रह, one seventy two one eighty nine पंद्रह और एवं वन नाइन्टी उन्नीस बार लगा है। इकसठ में से अगर उन्नीस बार आपके कैलकुलेट कर लीजिए तो तीस परसेंट से कुछ ज़्यादा ज़्यादा यहाँ पे मैच जो हुए वो हाई स्कोरिंग मैच हुए हैं, ठीक है। लास्ट थ्री मैच आप यहाँ पे देख सकते हैं, 189 का टारगेट, जैसा मैंने बोला हाई स्कोर लगने का चेज नहीं होता है। मुल्तान ने खड़ा किया, कराची को रोक दिया 169 पे ही, और ये तीन विकेट जो गिरा वो पेसर्स ने निकाला। इसमें जो सात विकेट गिरा उसमें तीन विकेट पेसर्स, तीन विकेट स्पिनर्स को, ठीक है। एक सौ पैंसठ का टारगेट यहाँ पे क्वेटा चेज कर गई 169 मार के। अब आठ विकेट जो गिरा उसमें से एक विकेट पेसर और सात विकेट स्पिनर्स को है। यहाँ भी स्पिनर्स को विकेट मिला है, मतलब स्पिनर्स यहाँ पे डोमिनेट कर रहे हैं, स्पिनर्स को फायदा है, थोड़ा बॉल टर्न होगा। मैंने बोला कि अगर बॉल यहाँ पे हल्का फुल्का भी ग्रिप होगा तो एवरेज स्कोर भी बहुत तगड़ा हो सकता है, फाइटिंग हो सकता है एकदम, मतलब दोनों तरफ रेट तो आना ही आना है। और पांच विकेट जो गिरा उसमें दो विकेट पेसर्स, तीन विकेट स्पिनर्स, तो यहाँ पे इस मैच में तो दस विकेट स्पिनर्स ने निकाल दिए और पेसर्स को सिर्फ तीन विकेट मिला। देखिए एक सौ पैंसठ वाला अगेन टारगेट था, वन सिक्सटी नाइन मार के यहाँ पे इस्लामाबाद जीत गई, दो विकेट पेसर्स को और दो विकेट स्पिनर्स को। फिर तीन विकेट जो गिरा उसमें एक विकेट पेसर्स और दो विकेट स्पिनर्स। मतलब लास्ट तीन मैच में मैंने बहुत कम मैच ऐसे देखे हैं जिसमें पेसर्स को कम और स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट है। स्पिनर्स के पास यहाँ पे सत्रह विकेट है और पेसर्स के पास लास्ट तीन मैच में यहाँ पर बारह विकेट है। तो spinners are clearly the favourite to pick in this match if you are playing Dream eleven. Dream eleven prospect से एकदम स्पिनर्स यहाँ पे अच्छे हैं और जो बॉलिंग ऑलराउंडर हैं वो तो और अच्छे हैं आपके लिए, क्योंकि वो दोनों बैट बॉल से कंट्रीब्यूट आपको करके देंगे इस मैच में। हेड टू हेड में बात करें तो अठारह मैच हुआ इन दोनों के बीच में, जहां पर बारह बार कराची और छः बार लाहौर जीती, तो कराची का डोमिनेशन है यहाँ पर। और पांच बार मैच हुआ है कराची, जो कि होम वेन्यू होने वाला है Karachi Kings का, वहाँ पे तीन मैच जीती है और दो मैच लाहौर जीती है। तो यहाँ भी कुछ खास डोमिनेशन नहीं है कि ज़्यादातर मैचेस जीत रही है, लाहौर भी पीछे पड़ी हुई है। नौ मैच पाकिस्तान में खेली है, छः कराची, लाहौर तीन जीती है। लास्ट पाँच में देख सकते हैं चार कराची एक लाहौर, मतलब कराची एक ऐसी टीम है जो लाहौर पे, चाहे लाहौर कितना ही डोमिनेट की दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस में, यहाँ पे लाहौर पे भी डोमिनेशन कराची का है according to the stats. Last five match देख सकते हैं, लॉस है विन है, लॉस है लॉस है लॉस है, तो एक मैच ये जीत के आ रही है, इनका विन है, अबेंडन है, लॉस है लॉस है, तो ये भी लास्ट पाँच में से एक मैच, मतलब दोनों ही टीम एकदम एक रेल के पटरी पे यहाँ पे ऐसे ऐसे चल रही है।
टीम कंपैरिजन देख सकते हैं लास्ट दस मैच में दोनों ही टीम का, तो कराची का थोड़ा सा ज़्यादा है, चालीस परसेंट का विन परसेंट रेशियो, मतलब लास्ट दस में से चार मैच जीती है। एवरेज फर्स्ट बैट करते हुए देखिए वन फिफ्टी नाइन तक ही पहुंच पा रही है। तो सेशन इसी हिसाब से खेलना है, एकदम यस यस के पहाड़ा पे नहीं गिनते रहना है, ठीक है। हाईएस्ट वन नाइन्टी सिक्स का है, लोएस्ट एक सौ इक्कीस का है। इनका देखिए लास्ट दस में से तीस परसेंट का विनिंग रेशियो, मतलब तीन मैच जीती है। वन सिक्सटी नाइन का इनका थोड़ा बेटर बैटिंग परफॉर्मेंस है, high average first batting score दो सौ तीन हाईएस्ट और छिहत्तर का लोएस्ट स्कोर है। अब इस वेन्यू पे बात कर लेते हैं, कराची के वेन्यू पे, तो लास्ट दस में आप देख सकते हैं यहाँ पे बीस परसेंट का विन परसेंट रेशियो, मतलब होम ग्राउंड तो कराची का है, दस मैच खेली भी और सिर्फ बीस परसेंट मैच जीती है, मतलब दस मैच लास्ट जो खेली उसमें से दो मैच जीत के आ रही कराची, जो कि बहुत घटिया रेशियो है। और एवरेज फर्स्ट बैटिंग स्कोर भी वन सिक्सटी एट का है, वन नाइन्टी सेवन हाईएस्ट है, वन थर्टी फाइव इनका लोएस्ट है। इधर देखिए सात मैच ये खेली है, सिक्सटी परसेंट का win percent ratio, that's why this is the favourite according to the market sitting, Lahore is the favourite. और रेट के हिसाब से भी लाहौर ही फेवरेट चल रही है, अस्सी बिरासी पैसे के करीब। वन सेवेंटी नाइन इनका एवरेज फर्स्ट बैटिंग स्कोर है, दो सौ छः हाईएस्ट और एक सौ अठारह इनका लोएस्ट स्कोर है। सेशन टिप्स आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वेन्यू पे, क्योंकि वेन्यू चेंज हो रहा है तो आपको याद नहीं होगा, लोग मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए छः ओवर में यहाँ पे पचपन रन लगते ही लगते हैं फर्स्ट इनिंग में, पचहत्तर दस ओवर में, पंद्रह ओवर में एक सौ बीस और बीस ओवर में एक सौ अस्सी रन के करीब करीब यहाँ पे लग जाता है, ठीक है। सेकंड इनिंग में अट्ठावन, बयासी, एक सौ अठारह और एक सौ पचास। तो इस हिसाब से आप सेशन खेलिएगा तो ज़्यादातर सेशन यस होने के चांसेस रहेंगे और पास होने के चांसेस रहेंगे। प्लेइंग इलेवन का बात कर लेते हैं तो कराची की तरफ से शान मसूद आउट ऑफ फॉर्म है एकदम, टीम साइपर का फॉर्म ठीक है बोल सकते हैं, जेम्स विंस का फॉर्म भी सोशो बोल सकते हैं, शोएब मलिक का फॉर्म है, पोलार्ड का फॉर्म है, Irfan Khan out of form, Mohammad Nawaz out of form, both bat and ball से, हसन अली बॉल से अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहा है, जाहिर महमूद ठीक बॉलिंग कर रहा है, मीर हमजा और ब्लेसिंग मुजरबानी। तो बॉलिंग इनका बेहतर है, बैटिंग एक कंसर्न है, क्वेश्चन मार्क है। लाहौर का Fakhar Zaman out of form, Sahibzada Farhan form में है, रेसी वेंडरसन फॉर्म में, Shai Hope out of form, Sikandar Raza out of form, both bat and ball से, Ehsan Bhatti out of form, David Wiese finish कर सकता है, बॉलिंग से कुछ खास नहीं बोल सकते, ज़्यादा मैच भी नहीं मिला है तो इनको आप सोसो मान के चलिए। जहानदाद खान ठीक है, थोड़ा कंट्रीब्यूट कर रहा है, शाहीन शाह अफरीदी बॉलिंग कर रहा है, तैयब अब्बास फालतू, जमान खान भी फालतू, एक मैच चला है, बहुत सारे मैच फेल किए और हो सकता है ये भी मैच फेल ही करे। शान मसूद का बात कर ले तो एकदम झिला के रखे हुए हैं, दस सात छत्तीस दो सत्ताईस हटा के चलना है। जेम्स विंस उनतीस सत्ताईस सात सैंतीस आठ, बड़ा खेल नहीं पा रहा है ये, लेकिन पिक करके चल सकते हैं, कभी भी चल सकता है, ऐसा है। I L T twenty में हाईएस्ट रन गेटर था तो एक चांस लिया जा सकता है इन पे। टीम साइपर छब्बीस फोर्टी नाइन एक इक्कीस आठ, देखिए इनके पास है फॉर्म, ये दिख रहा है कि बड़ा खेलेंगे और खेल सकते हैं, ठीक है। इनके पास अच्छा टच है, सरफेस अच्छा मिलेगा तो ये मारेंगे, ठीक है। शोएब मलिक एक सत्ताईस अड़तीस बारह छः जीरो जीरो एक जीरो जीरो, देखिए ये कंट्रीब्यूट किया है और बॉलिंग भी बढ़िया कर रहे हैं। बॉलिंग ये कराया जाएगा इनसे तीन चार ओवर, जहाँ पे स्पिनर्स को इतना मदद है, स्पिनर्स ने सत्रह सत्रह विकेट निकाला लास्ट तीन मैच में, तो Shoaib Malik will be very preferable option and will be a safe option in head to head to pick, ठीक है। कायरन पोलार्ड थर्टी नाइन तेरह forty eight fifty eight forty nine, एक मैच छोड़िए तो हर मैच में इन्होंने कंट्रीब्यूट करके दिया और ये बहुत बेहतर ऑप्शन है, ठीक है। बॉलिंग नहीं कराया जा रहा है वो अलग बात है, लेकिन जहाँ पे जैसा ज़रूरत पड़ रहा है ऊपर आके खेलना है तो स्लो खेलना है, फिनिश करना होना तो फिनिश कर रहा है, इनको आप पिक कर सकते हैं, ठीक है। मोहम्मद नवाज पाँच सत्ताईस अट्ठाईस छः पंद्रह जीरो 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 एक जीरो। जो काम है बॉलिंग उनसे तो निकल नहीं रहा है, स्पिन जहाँ पे मदद है वहाँ पे भी विकेट नहीं निकाल पा रहे, तो इनसे better option Shoaib Malik any day होने वाले हैं। इरफान खान सोलह चार तेईस पंद्रह सत्ताईस जीरो जीरो एक दो जीरो, इनको भी हटा के चलिए। बैटिंग में ऊपर भेजा जा रहा है, बॉलिंग कराया नहीं जा रहा, तो पता नहीं क्यों खिलाया जा रहा है। जीरो चार एक दो एक, लास्ट मैच एक थोड़ा फ्लॉप रह गया, लेकिन फॉर्म है इनके पास और ये विकेट निकाल के देंगे। चार दो छः सात आठ विकेट है लास्ट पाँच मैच में इनके पास। मीर हमजा के पास बात किया जाए तो ये कंसिस्टेंटली अच्छा बॉलिंग कर रहा है, अप फ्रंट और लोअर डाउन द ऑर्डर, मतलब स्लॉग ओवर्स में भी तीन एक जीरो जीरो दो, चार दो छः विकेट है इनके पास। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन अगर बॉलिंग डिपार्टमेंट में फास्ट बॉलर में आपको पिक करना है तो Hasan Ali will be a preferable option. Muzarabani एक दो दो जीरो दो, देखिए ये बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं, इनके पास बाउंस है, पेस है और रन भी कम देते हैं, तो मैं तो बोलूँगा अगर इनके साथ जाना है तो जा सकते हैं, लेकिन हसन अली जैसा फॉर्म दिखा रहे हैं तो वो ज़्यादा विकेट निकाल सकते हैं। शाहिद महमूद एक दो ज़ीरो दो ज़ीरो, तो इनको आप ज़रूर पिक करिए क्योंकि स्पिन को मदद है और स्पिनर से ये अच्छा है और अच्छा बॉलिंग कर रहा है। फ़खर ज़मान भी आउट ऑफ फॉर्म है, दस तेईस चार छः इकतालीस हटा के चलना है। रैसी वेंडरसन चौंसठ तीस एक सौ चार छब्बीस चौवन, most safe option, captain vice captain head to head में हर मैच में परफॉर्म किया है, तो इनको आप पिक कर सकते हैं। साहिबजादा फरहान जीरो इकतीस पंद्रह बहत्तर दो, देखिए दो तीन मैच से इनसे कंट्रीब्यूट हुआ नहीं, इनको आप कैप्टन बना लीजिए ग्रैंड लीग में, ज़बरदस्त ऑप्शन है ये। दिख नहीं रहा है, दो तीन मैच नहीं खेलता है प्लेयर तो फिर सबको लगता है कि आउट ऑफ फॉर्म हो गया, लेकिन इनके पास फॉर्म है और एक बैग खेल जाएगा बड़ा ये। से होप छः उनतीस इक्कीस इकतीस बत्तीस, एकदम आउट ऑफ फॉर्म है ये भी, खेल भी रहे हैं ना तो छः बॉल में छः रन, दस बॉल में दस रन, इस तरह से वो लगता है स्ट्रगलिंग इनिंग है। सिकंदर रजा चार चौदह एक जीरो तेईस जीरो एक जीरो जीरो एक, ये भी आउट ऑफ फॉर्म ही है। डेविड विजे चौबीस चौदह नौ एक बीस एक जीरो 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 जीरो, तो बहुत दिन बाद खिलाया गया, अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन दिया उस दिन, तो ये ठीक है, आप ले सकते हैं आप इनको, बैट से बॉल से दोनों से कंट्रीब्यूट किया इन्होंने। एहसान भाटी तेरह बीस आठ तीन छः एक जीरो दो जीरो जीरो, इनसे बेटर ऑप्शन डेविड विजे ही रहने वाले। जहानदाद खान दो जीरो ये तेरह बारह सोलह एक जीरो एक एक जीरो, तो इनके पास अब फिनिशर्स की कमी नहीं रही है। डेविड विजे के आने बाद थोड़ा टीम बेहतर लग रहा है, नहीं तो जहानदाद खान को ऊपर भेज भेज के प्रेशर टीम बनाती थी कि उनको फिनिश करना ही है। अब ये बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं क्योंकि थोड़ा प्रेशर कमेगा इनसे भी। शाहीन शाह अफरीदी दो दो तीन एक दो तीन दो पाँच छः दो आठ दो दस विकेट है लास्ट पाँच मैच में और ये अच्छा बॉलिंग अब कर रहे हैं। सबसे बेस्ट ऑप्शन फास्ट बॉलिंग में आपके पास शाहीन शाह अफरीदी ही होने वाला है। जमान खान चार जीरो जीरो दो दो, देखिए ये दो मैच में बहुत पिटाया है, लास्ट मैच में चार विकेट मिल गया, फुल टॉस फुल टॉस पे भी मिला है, तो ऐसा नहीं है कि चार विकेट मिल गया तो इनको पकड़ के चलना है। कंसिस्टेंट जो बॉलिंग कर रहा है उनके साथ भी मुझे जाना चाहिए, वो बेटर ऑप्शन है। तैयब अब्बास एक मैच खिलाया और वो भी विकेटलेस ही थे, कुछ खास प्लेयर भी नहीं लगा मुझे। अब देखिए यहाँ पे जो ड्रीम इलेवन टीम मैंने आपके लिए बनाई, आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। साइफर्ट के साथ Sahibzada Farhan, Kieron Pollard, James Vince, Rassie van der Dussen, Shoaib Malik, Sikandar Raza, Hasan Ali, Blessing Muzarabani, Shaheen Shah Afridi और जमान खान। कैप्टन के लिए बात करें यहाँ पे तो Shoaib Malik very good option, बहुत बैटर बॉल से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं हेड टू हेड में और ये इनका फॉर्म लाजवाब है, तो वाइस कैप्टन भी ये सबसे बेहतर ऑप्शन होने वाले हैं।
दूसरे ऑप्शंस का बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो आप यहाँ पे साहिबज़ादा फरहान मैंने बोला कैप्टन बना सकते हो, साइफर्ट को वाइस कैप्टन बना सकते हो, दोनों के पास इनफॉर्म है और लग रहा है कि कंट्रीब्यूट कर करके दे सकता है। बाकी प्लेइंग इलेवन में कुछ भी चेंजेस होता है, उसके बाद जो ड्रीम इलेवन टीम बनाई जाती है वो अपडेटेड ड्रीम इलेवन टीम हम अपने टेलीग्राम चैनल पर दे देते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, तो जाके ज्वाइन करिए, टीम फ्री में दिया जाता है वहाँ पे। बाकी मैच और सेशन से रिलेटेड कुछ भी चाहिए तो राठौर प्रिडिक्शन जीरो सेवन को सर्च करके ज्वाइन हो सकते हो और मोबाइल नंबर सेव कर सकते हो seven four two eight five two five seven six seven. Next level काम चल रहा है, डेमो आता है यहाँ पे, तो जाके ज्वाइन करिए। चलिए bye, love you, take care, good night.